दोस्तों, Pregnancy के दौरान फीमेल को कई चीज़ों का ध्यान रखना पड़ता है। इस दौरान उसे कई मेडिसिन दी जाती है और कई तरह के टेस्ट भी किए जाते हैं ताकि मदर और बच्चे दोनों प्रोटेक्टेड रहे। टेस्ट करने से वोम्ब में बेबी के हेल्थ और डेवलपमेंट के बारे में जानकारी मिलती है। Fetal ultrasound measurement बेबी में एबनॉर्मलिटीज का पता लगा सकता है और साथ ही यह बेबी के डेवलपमेंटल स्टेज को भी बताता है। Pregnancy के दौरान कई अलग अलग ultrasound measurement किए जा सकते हैं। Fetal ultrasound measurement में क्राउन रम्प लेंथ यानी कि CRL, बाईपेरिएटल डायमीटर यानी कि BPD, फीमर लेंथ यानी कि FL, हेड सर्कमफरेंस यानी कि HC, ऑसिपिटो फ्रंटल डायमीटर यानी कि OFD, एब्डोमिनल सर्कमफरेंस यानी कि AC और ह्यूमरस लेंथ यानी कि HL शामिल है। तो दोस्तों, आइए आज के वीडियो में हम fetal ultrasound measurement के कुछ पैरामीटर्स के बारे में जानते हैं। जेस्टेशनल सैक। जेस्टेशनल सैक एक स्ट्रक्चर है जो कि एक एम्ब्रायो को इनक्लोज करती है और प्रोबेबली यह Pregnancy की पहली स्ट्रक्चर होती है जिसे अर्ली Pregnancy में ultrasound पर देखा जा सकता है। जीएस न केवल एम्ब्रियो को बल्कि एमनियोटिक फ्लूइड को भी इनक्लोज करता है जो कि डेवलपिंग बेबी को नरिशमेंट और प्रोटेक्शन प्रोवाइड करने में मदद करता है। जेस्टेशनल सैक से हम अर्ली Pregnancy के प्रेजेंस और उसके वायबिलिटी का पता लगा सकते हैं, यानी कि यह बता सकते हैं कि Pregnancy की शुरुआत यूटेरस में हुआ है या कहीं और। It means कि हम एक्टोपिक Pregnancy को कंफर्म कर सकते हैं। यॉक सैक। यॉक सैक एक मेम्ब्रेनस सैक होती है जो कि एम्ब्रियो से जुड़ी होती है। इसे एम्ब्रियो और जेस्टेशनल सैक के बीच ultrasound पर देखा जा सकता है। यॉक सैक सर्कुलेटरी सिस्टम और प्लेसेंटा के डेवलप होने से पहले एम्ब्रियो को नरिशमेंट के लिए एक साधन के रूप में कार्य करती है। क्राउन रम्प लेंथ। एम्ब्रियो की लंबाई को CRL कहते हैं। Crown rump length measurement embryo के हेड और उसके रम्प के बीच की दूरी है। यह लेंथ सेंटीमीटर में होती है। इसे Pregnancy के 7 से 13 वीक के बीच में मेजरमेंट किया जा सकता है और इसे यह पता चलता है कि एम्ब्रियो कितने वीक का हो चुका है। एक बार CRL के जरिए जेस्टेशनल एज का पता लगाने के बाद डॉक्टर डिलीवरी डेट का अंदाजा लगा सकते हैं। यह स्कैन जितना पहले किया जाता है उसके रिजल्ट उतने ही सटीक आते हैं। ध्यान देने की बात यह है कि जेस्टेशनल एज फर्टिलाइजेशन एज से बहुत अलग होती है। बाईपेरिएटल डायमीटर। BPD हेड के दोनों किनारों के बीच का डायमीटर है और इसे 13 वीक के बाद मेजर किया जाता है। यह 13 वीक में लगभग 2.4 सेंटीमीटर से बढ़कर 9.5 सेंटीमीटर हो जाता है। Pregnancy में ultrasound प्रोसीजर के दौरान किए जाने वाले कई मेजरमेंट में से यह भी एक मेजरमेंट है। यह एक ग्रोइंग बच्चे की स्कल की डायमीटर का माप है और इस मेथड का उपयोग फीटस के वेट और जेस्टेशनल एज का एस्टिमेशन के लिए किया जाता है। हेड सर्कमफरेंस। ultrasound की रिपोर्ट में HC की मदद से Pregnancy के दौरान बच्चे का सिर मापा जाता है, यानी कि सिर का साइज कितना बड़ा है इसे पता किया जाता है। आपके Pregnancy एज के हिसाब से बच्चे की ग्रोथ कैसी हो रही है यह सब HC से पता चलता है। Femur length.
FL यानी कि फीमर लेंथ, जिसका मतलब फीटस की जांघ की हड्डी की लंबाई होता है। यह एक ऐसा मेजरमेंट है जो बच्चे की सबसे बड़ी हड्डी की लेंथ को मापता है। BPD की तरह यह भी बहुत ही इंपॉर्टेंट मेजरमेंट है। यह फोर्टीन्थ वीक में 1.5 सेंटीमीटर से लेकर लगभग 7.8 सेंटीमीटर तक बढ़ जाता है। एब्डोमिनल सर्कमफरेंस AC यानी कि एब्डोमिनल सर्कमफरेंस, इसकी मदद से यह जानने में मदद मिलती है कि आपके बेबी का वेट समय के अनुसार सही गति से बढ़ा है या नहीं। अगर बार बार स्कैन कराने पर भी यही पता चलता है कि आपका बेबी जेस्टेशनल एज के अनुसार काफी छोटा या बड़ा है तो डॉक्टर आपको अर्ली डिलीवरी करवाने की सलाह दे सकती हैं। किसी भी वोम में फीटस के वेट का एस्टिमेशन BPD, FL और AC वाले पॉलिनोमियल इक्वेशन का उपयोग करके एक्यूरेसी के साथ लगाया जा सकता है। एग्जाम्पल के लिए 9 सेंटीमीटर का BPD और 30 सेंटीमीटर का AC वाले फीटस का वेट लगभग 2.85 केजी होगा। एस्टिमेटेड fetal वेट को कैलकुलेट करने के लिए चार मेजरमेंट यानी कि AC, BPD, HC और FL को एक मैथमेटिकल फॉर्मूला में एंटर किए जाते हैं। दोस्तों, उम्मीद करता हूं इस वीडियो में दी गई जानकारी आपको समझ में आ गई होगी और आपको ये जानकारी अच्छी भी लगी होगी। दोस्तों, ऐसे ही इंफॉर्मेटिव और नॉलेजेबल वीडियो को देखने के लिए चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें और वीडियो के अपडेट के लिए बेल आइकन को जरूर प्रेस कर दें।